Hello everyone, I welcome you all again at Alliance IAS Academy daily current affair uh, series, जहाँ पे आप हम डेली के 10 current affairs को MCQs के थ्रू डिस्कस करते हैं। और uh, इस सीरीज़ में जैसा कि आप सब जानते हैं आपको इसमें MCQs अटेम्प्ट करने होते हैं कमेंट सेक्शन के थ्रू। तो आज हम इसमें uh, 2021 के जो current affairs कवर करेंगे, आज हम एक नया मोड इसमें uh, ट्राई किया है। आई होप आप लोगों को इसमें नोट मेकिंग में काफ़ी इजी पड़ेगा। सो, शुरू करते हैं हमारा करंट अफेयर का आज का सेशन। तो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। I wish you all a very good luck for for this session. तो पहला क्वेश्चन है आपका regarding the safe harbour provision. So the safe harbour provision is related to, आपको बताना है कि सेफ हार्बर प्रोविजन किस चीज़ से रिलेटेड है। आपके ऑप्शंस हैं A external affairs, B UNCLOS, C digital platform या फिर D none of the above. Basically जो तैयारी करते हैं उन लोगों को पता होगा यूनिक्लॉज यहाँ पे आपका जो यूनाइटेड नेशन की जो बॉडी है उसकी बात करी जा रही है यहाँ पे, ओके। और बाकी uh, के तीन बाकी के दो ऑप्शंस काफ़ी डायरेक्ट हैं। तो आप जैसे जानते हैं वीडियो को पॉज करिए, कमेंट सेक्शन में अपना आंसर टाइप करिए और देखते हैं आपका आंसर सही होता है कि नहीं होता, क्योंकि काफ़ी ये आजकल न्यूज़ में भी चल रहा था और अब ये फिर से आपका बहुत टाइम से न्यूज़ में है, इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है इसीलिए। तो देखते हैं इसका आंसर क्या है। आई होप आप लोगों ने अपना आंसर टाइप कर दिए हों। सो इसका आंसर है आपका C, which means the safe harbour provision आपका किस चीज़ से रिलेटेड है, डिजिटल प्लेटफॉर्म से रिलेटेड है। अब हम देखते हैं कि डिजिटल प्लेटफॉर्म से किस चीज़ से ये कैसे ये रिलेटेड है, क्योंकि जैसे कि हम जानते हैं कि बहुत टाइम से ये जो आपका ओ टी टी जो ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म है उन उनके रिगार्डिंग उनको रेगुलेट करने की बात चल रही थी, इस वजह से ये न्यूज़ में था। तो जो सेफ हार्बर प्रोविज़न है ये आपका जो I T act है उसके अंदर आपका डिफाइन किया गया है। बेसिकली इसमें होता ये है कि इसमें जितनी भी सोशल मीडिया इंटरमीडिएटरीज होती हैं उनको एक इम्यूनिटी प्रोवाइड करी जाती है। फॉर एग्जांपल अगर मानो किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कोई भी पार्टी, कोई भी उसमें जो यूज़र है वो उसमें कुछ ऐसी चीज़ अपलोड करता है, ऐसी चीज़ उसमें पोस्ट करता है जो किसी भी लीगल प्रोसिक्यूशन के अंदर आ रही है, तो यहाँ पे क्या होगा कि जो वो प्लेटफॉर्म है या फिर वो जो इंटरमीडिएटरी है वहाँ पे जो यूज़र की, तो वो उस इंटरमीडिएटरी को यहाँ पे एक इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है। अगर और सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ मैं तो बेसिकली उस पर कुछ केस नहीं होगा कि उसके प्लेटफॉर्म पर कुछ भी चीज़ अगर कोई यूज़र पोस्ट करता है जो कि ऑथेंटिकेटेड नहीं है। सो, इस इस तरीके से इसका आंसर आपका सी हो जाता है। तो सेफ हार्बर प्रोविजन आपका डिजिटल प्लेटफॉर्म से रिलेटेड है। अगर इसके बारे में थोड़ा सा और अगर हम बात करें तो रिसेंटली अभी बात भी चल रही थी कि सोशल मीडिया और डिजिटल न्यूज़ को हम रेगुलेट करेंगे, तो इसके रिगार्डिंग थ्री आपको पता होगा कि इसमें इसके रिगार्डिंग आपका थ्री लेयर आपका ग्रीवांस रिड्रेसल यहाँ पे आपकी बात करी गई है। तो three type tier grievance redressal की बात करी गई है। तो जहाँ पे ये सोशल मीडिया की आपका ये बात करी गई है कि यहाँ पे पहला जो ओरिजिनेटर होगा वो खुद आइडेंटिफाई करेगा कि किस तरीके का वहाँ पे कंटेंट आ रहा है। दूसरा फिर वहाँ पे वो एक ग्रीवांस ऑफिसर को अपॉइंट करेगा जो कि आपकी कंप्लेंट को फिफ्टीन डेज़ में सॉल्व करेगा। उसके बाद आपका फिर थर्ड स्टेज है। ऐसे ही आपका जो डिजिटल न्यूज़ होता है उसके लिए भी आपका यहाँ पे अलग से प्रोविज़न रखे गए हैं कि जो डिजिटल न्यूज़ है वो किस चीज़ को फॉलो करेंगे, तो वो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया जो है उसके थ्रू नॉर्म्स को फॉलो करेंगे। Cable TV network regulations act जो है उसके नॉर्म्स के थ्रू फॉलो करेंगे। यहाँ पे आप लोगों के लिए एक मैं क्वेश्चन देना चाहती हूँ कि ये प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया है, ये किस तरीके की बॉडी है, और अगर ये जिस भी तरीके की बॉडी है तो आपको ये बताना है कि <clears throat> ये कौन से एक्ट के थ्रू बनी है थी और ये कब बनी थी। और प्लीज़ अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट सेक्शन में इसे बताएँ कि ये कौन से एक्ट के थ्रू बनी थी और, और लोगों को भी इनलाइटन करें। तो इस तरीके से फिर इसमें अगर हम डिजिटल न्यूज़ में सेकेंड स्टेज की बात करें तो यहाँ पे सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी होगी जहाँ पे आपका अपॉइंटमेंट होता है। तो अब यहाँ पे भी बात आ जाती है कि कौन से जजेस का अपॉइंटमेंट यहाँ पे कराया जाता है। फिर थर्ड टीयर जो होगा इसमें आपका आईबी जो ministry information and broadcasting ministry होगी, वहाँ पे यहाँ पे आप इस टीयर पे इसको देखेंगे। सो, फिर यहाँ पे ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म की बात आती है तो यहाँ पे सेल्फ क्लासीफाई कंटेंट होना कंटेंट होगा जिसमें कैटेगरीज इन्होंने बताई हैं। फिर यहाँ पे पेरेंटल लॉ की भी uh, आपको सुविधा बताई गई है। तो इस तरीके से इन्होंने uh, इसकी बात करी गई है। तो इसलिए ये न्यूज़ में था और इसलिए ये अभी भी चल रहा है काफ़ी। इसलिए ये जो सेफ हार्बर वाला आपका प्रोविज़न है, बेसिकली गवर्नमेंट ने ये बोला था कि सेफ हार्बर प्रोविज़न के होने के बावजूद भी कोई भी सोशल मीडिया इंटरमीडिएटरी जो है वो इम्यून नहीं हो सकती है, वो रिस्पॉन्सिबल होनी चाहिए अगर उसके प्लेटफॉर्म पे कुछ ऐसी चीज़ अपलोड होती है। तो इसीलिए इस चीज़ को न्यूज़ में रखा गया था। तो इसी के साथ ही हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कमेटी से रिलेटेड। सो बेसिकली ये पूछ रहा है कि Ribeiro committee and Padmanabha committee किस चीज़ से रिलेटेड है। आपने काफ़ी न्यूज़ में सुना होगा, बहुत ही फेमस कमेटीज़ हैं ये। तो आपको बताना है किस चीज़ से रिलेटेड है। तो आपका ऑप्शन ए है कार्बन न्यूट्रलिटी, दूसरा है आपका पुलिस रिफॉर्म्स, तीसरा है election reforms and the third last one is none of the above. So video को पॉज करिए और कमेंट सेक्शन में अपना आंसर टाइप करिए। बहुत इजी क्वेश्चन है ये, आई थिंक जल्दी से हो जाएगा। सो, इसका आंसर है आपका B, which is the police reforms. तो बेसिकली काफ़ी पुलिस पुलिसिंग जो सिस्टम है इंडिया का उससे रिलेटेड बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं या फिर जो चैलेंजेस हैं उनको एड्रेस करने के लिए टाइम टू टाइम पे कमेटीज़ बनी हैं। सो, इसके रिगार्डिंग ही आपकी जैसे फॉर एग्जांपल फर्स्ट आपकी बनी है गोरे कमेटी, फिर उसके बाद आपकी बनी है नेशनल पुलिस कमीशन बना है, फिर रिबेरियो कमेटी बना है, पद्मा निभा कमेटी बना है। Prakash Singh versus Union of India एक केस भी आया था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कुछ डायरेक्शंस दिए थे पुलिस रिफॉर्म के लिए। सोली सोराबजी कमेटी बनी है। तो इस तरीके की जो ये कमेटी बनती हैं तो ये कुछ रिकमेंडेशंस प्रोवाइड करती हैं। कुछ को कभी गवर्नमेंट मानती हैं, कुछ को नहीं मानती हैं, बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये कमेटीज़ किस चीज़ से रिलेटेड है, क्योंकि ये मेंस answer writing में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। इन कमेटीज़ के रिकमेंडेशंस हमें सजेशंस में हम लिख सकते हैं, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इस तरीके से आपका सेकंड क्वेश्चन का आंसर है आपका B, which is a police reform. तो ये कमेटीज़ आपकी इस चीज़ से रिलेटेड है और ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कौन कौन सी और कमेटीज़, जैसे सोली सोराबजी कमेटी है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट कमेटी है, इनके रिकमेंडेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। सो, इसके साथ ही हम अपने थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सो आई होप आप लोग आंसर प्रोवाइड कर रहे हो। So which among of the following is slash are correct. आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, दो स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं। So first statement is RoDTEP is a scheme for exporter to make Indian products cost competitive and create a level playing field for them in a global market. Basically एक स्कीम है जिसके बारे में यहाँ पे बात करी जा रही है और आपको बताना है कि क्या ये जो स्कीम है ये आपके एक्सपोर्टर्स के लिए है। दूसरा इसमें आपको स्टेटमेंट बोल रहे हैं कि it has replace the current merchandise export from India scheme which is not in compliance with the WTO norms and rules. दूसरे स्टेटमेंट में ये बोल रहा है कि इस स्कीम ने जो आपकी इससे पहले जो मर्केंडाइज एक्सपोर्ट स्कीम थी उसे रिप्लेस किया है, क्योंकि वो जो स्कीम थी वो आपके डब्ल्यूटीओ के नॉर्म्स को फुलफिल फुलफिल नहीं कर रही थी। सो, आपको बताना है कि इसमें करेक्ट स्टेटमेंट कौन से हैं, A only, B only, both या नन। अभी कुछ दिन पहले ही ये न्यूज़ में था और इसीलिए ये आपका इसका क्वेश्चन भी बना है। तो I hope आप लोगों ने आंसर कर दिया हो अभी तक इसका। तो इसका आंसर है आपका बोथ, which means आपके दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हैं क्योंकि ये एक्सपोर्टर्स के लिए ही बना गया है। पहला स्टेटमेंट इसलिए करेक्ट है, दूसरा स्टेटमेंट इसलिए करेक्ट है क्योंकि यहाँ पे आपका इसने जो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट स्कीम थी उसको ही रिप्लेस किया है। अब थोड़ा सा अगर हम इसके बारे में पढ़ें तो इसकी फुल फॉर्म आपकी remission of duties and taxes on exported products है। ओके, दूसरा यहाँ पे आपके आ, कई चीज़ों के बारे में बात करी गई है ताकि आपके जो आपका जैसे कि हम इसमें बात कर रहे हैं हम ग्लोबल मार्केट में किस तरीके से हम स्टैंड करें, इसके लिए हम यहाँ पे इस स्कीम में बात कर रहे हैं। अब यहाँ पे एक और चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है कि हम इस स्कीम की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि इसके पहले जो स्कीम अनाउंस हुई थी जो आपकी मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट स्कीम थी वो आपके डब्ल्यूटीओ के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग नहीं थी और यूएस बेस किसी ने यहाँ पे कंप्लेंट कर दी थी क्योंकि यहाँ पे फिर डिस्प्यूट सेटलमेंट पैनल से रिलेटेड भी कुछ इश्यूज थे इस वजह से, तो इसलिए उन्होंने फिर नई स्कीम लेके आए जो फुलफिल जिसने पूरे तरीके से जो <clears throat> डब्ल्यू टी ओ के नॉर्म्स थे उनको फुलफिल करा। सो, इस तरीके से ये वाली स्कीम इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर उसके बाद आपका आता है कि मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट जो है स्कीम के बारे में अगर हम हल्का सा पढ़ें तो बेसिकली ये आपका एक्सपोर्ट को इन्हेंस करने के लिए करा गया था। कौन से एक्सपोर्ट्स? जो आपके नोटिफाइड गुड्स मैन्युफैक्चर्ड होते हैं कंट्री के अंदर। तो ये स्कीम जो आई थी आपकी वन अप्रैल दो टू थाउजेंड एंड फिफ्टीन को आई थी, ओके। और उसके बाद इसने बहुत तरीके से इसमें हेल्प करा, इन्होंने इंसेंटिवाइज़ किया एक्सपोर्ट्स को, ओके। और, और कई चीज़ें उन्होंने, आप इसमें पढ़ सकते हैं, डिटेल काफ़ी दी गई है। सो, इस हिसाब से आपका जो दोनों स्टेटमेंट है वो करेक्ट होते हैं। और इसी तरह हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सो, तो हमारा जो आज का फोर्थ क्वेश्चन है वो है आपका जजेस ऑफ हाई कोर्ट के बारे में है। आपको इसमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। <clears throat> तो पहला स्टेटमेंट है the chief justice of India, the chief justice of India can appoint duly qualified persons as additional जजेस of a high court for a temporary period non exceeding two years. Basically इसमें ये बोल रहा है कि जो चीफ जस्टिस होता है आपका इंडिया का, वो आपका एडिशनल जजेस की अपॉइंटमेंट करता है टेम्प्रेरी पीरियड के लिए। दूसरा इसमें ये बोल रहे हैं कि दोनों जो both additional and acting जज can not hold office after attaining the age of sixty two. तो आपको इसमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। काफ़ी इसमें की पॉइंट्स दिए गए हैं, क्या इसमें chief justice of India appoint करते हैं, क्या एज सिक्सटी टू है, क्या यहाँ पे टू इयर्स क्राइटेरिया रखा गया है कि नहीं रखा गया है। तो ध्यान दीजिए, वीडियो को पॉज करिए, कमेंट सेक्शन में अपने आंसर टाइप करिए। आपके ऑप्शंस हैं A only, B only, both या नन। तो आई होप आप लोगों ने अपने आंसर्स टाइप कर दिए हों। सो, इसका आंसर है बी ओनली, विच मीन्स आपका पहला स्टेटमेंट गलत है। अब हम देखते हैं कि पहला स्टेटमेंट गलत क्यों है, क्योंकि यहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं, प्रेसिडेंट इसे अपॉइंट करता है, इसीलिए आपका पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाता है। तो बेसिकली जो ये न्यूज़ में क्यों था, ये current affairs का टॉपिक क्यों बना है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बात कही है आपकी जो जजेस के अपॉइंटमेंट से रिलेटेड हाई कोर्ट में, रिटायर्ड जजेस के एज ए एडिशनल पोस्ट पे, तो वहाँ पे ये बात करी गई है। तो अब अगर हम अगर हम हल्का सा इसका स्टैटिक पोर्शन देखें तो एडहॉक जजेस की जो अपॉइंटमेंट होती है हाई कोर्ट में, जैसे कि हमने ऑप्शन में भी स्टेटमेंट में भी था कि वहाँ पे प्रेसिडेंट उसे अपॉइंट करता है जो हाई कोर्ट के लिए, और जो पीरियड होगा वो टू ईयर होगा, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि दो रीजंस। पहला, there is a temporary increase in business of high court, workload बढ़ जाए जैसे हाई कोर्ट में, इसीलिए वहाँ पर अपॉइंटमेंट करा जा सकता है। दूसरा, there are areas of work in high court. तो इस तरीके से दो ये इंपॉर्टेंट इन्होंने क्राइटेरिया बता रखे हैं। दूसरा, इन्होंने एक और चीज़ बता रखी है कि the president can also appoint a qualified person as an acting जज of high court when a जज of that court is सिंपल सा इसमें इन्होंने ये बोला है कि प्रेसिडेंट जो है वो किसी को as a acting जज ऑफ हाई कोर्ट भी अपॉइंट कर सकता है अदर देन चीफ जस्टिस। तो यहाँ पे भी इन्होंने इसके दो कंडीशन बता रखी हैं कि फॉर एग्जांपल मानो कोई जज है वो अपनी ड्यूटीज़ को परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, अब कुछ भी रीज़न हो सकता है। दूसरा, अगर वो चीफ जस्टिस की पोस्ट पर अपॉइंट हो रखा है टेम्प्रेरी पीरियड के लिए, तो वहाँ पे जो प्रेसिडेंट है वो किसी क्वालिफाइड पर्सन को एज ए एक्टिंग जज भी वहाँ पे अपॉइंट कर सकता है। तो ध्यान रखिएगा ये दो अलग-अलग चीज़ें हैं। ऊपर उन्होंने एडिशनल जज की बात करी है, नीचे उन्होंने एक्टिंग जज की बात करी है, और दोनों का टाइम पीरियड याद रखिएगा कि कौन से किसमें टू इयर्स बताया गया है और किसमें बताया गया है। फिर टेन्योर की अगर हम बात करें तो एक्टिंग जज जो होंगे वो आपके परमानेंट, वो तब तक ऑफिस होल्ड करते हैं जब तक परमानेंट जज अपना ऑफिस में वापस ना आ जाए। और कॉन्स्टिट्यूशन में ये बताया गया है कि एडिशनल और एक्टिंग जज दोनों ही तब तक ऑफिस होल्ड करेंगे जब तक वो sixty two can not hold office after attaining the age of sixty two. Sixty two के होते ही वो ऑफिस को होल्ड नहीं कर सकते हैं। तो यह हमने क्वेश्चन में भी देखा था कि सेकंड स्टेटमेंट यही कहा गया था कि बोथ एडिशनल एंड एक्टिंग जज can not hold office after attaining the age of sixty two. तो ये यहाँ पे इनका क्राइटेरिया बताया गया है, इसीलिए आपका बी ओनली आंसर होता है। जैसे कि मैंने बताया कि न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि जो जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे जो केसेस की पेंडेंसी का जो इशू है हमारी जुडिशरी सिस्टम में उसमें बहुत ज़्यादा है, और इसी वजह से अब अगर हम हाई कोर्ट का भी हम डेटा देखें तो जैसे यहाँ पे पटना की बात करिए तो सिक्सटी पॉइंट फोर परसेंट, कैलकाटा की बात करें अगर हम तो फिफ्टी फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट, ये highest court with highest vacancy, यहाँ पे वैकेंसी की बात कर रहे हैं। तो यहाँ देखिए यहाँ पे, और ये मोस्टली वो एरियाज़ हैं जो जहाँ जहाँ पे पॉपुलेशन भी बहुत है, तो इस वजह से ये आपका न्यूज़ में था और इस वजह से ही इसका डिस्कशन में आपको दिखता है। सो, इसके साथ ही हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। So which among of the following is slash are incorrect regarding the world press freedom index. अभी आ, कल ही के जो लेक्चर था उसमें हमने पूछा था कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो है वो कौन निकालता है या फिर वो कैसे बनता है, तो आप आ, आज उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन है, आपको इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। पहला स्टेटमेंट है the World Press Freedom Index 2021 has been released by the Reporters Without Without Borders in which Sweden top the index for the fifth year in a row. पहला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट है India was ranked in a bad category along with Brazil, Mexico and Russia. <clears throat> तो आपको इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। तो A only, B only, both या नन। तो अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही फुल टॉस क्वेश्चन हो जाता है, क्योंकि ये आ, कल ही परसों न्यूज़ में था और हमारी जो इसमें परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी न्यूज़ के लायक है। तो आप लोग वीडियो पॉज करिए और कमेंट सेक्शन में अपना आंसर टाइप करिए, देखते हैं।
तो इसका आंसर है आपका ए ओनली, विच मीन्स आपका फर्स्ट स्टेटमेंट इसमें गलत है। तो अब यहाँ पे ये गलत क्यों हो जाता है, क्योंकि पहले स्टेटमेंट में यहाँ पे आपका स्वीडन नहीं, आपका आएगा नॉर्वे, क्योंकि नॉर्वे ने लगातार पाँचवें साल भी इस इंडेक्स को टॉप किया है। बाकी पूरा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है कि इसको रिपोर्टर्स विदाउट विदाउट बॉर्डर्स जो आपका एक वॉच डॉग है वो इसको रिलीज़ करता है। 132 कंट्रीज़ को इसमें लेबल किया जाता है वेरी बैड, बैड और प्रॉब्लमेटिक, यहाँ पे इनको जगह दे रखी है। ओके, फिर उसके साथ ही अगर हम इसमें इंडिया की पोजीशन की बात करें तो हमारी 142 पोजीशन इसमें आई है 180 कंट्रीज़ में, और यहाँ पे हमारी जो कैटेगरी है वो बैड है। और हम किसके साथ और कौन कंट्रीज़ के साथ हैं, हम ब्राज़ील, मैक्सिको, रशिया के साथ हमें यहाँ पे लिस्ट किया गया है। बाकी यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ देखने लायक हो जाती है कि इंडिया को world's most dangerous countries for journalist में रखा गया है, जो कि अपनी जॉब को अच्छे से कर रहे हो। तो यहाँ पे ये बहुत ही एक अलार्मिंग सिचुएशन यहाँ पे ये दिखाता है कंट्री की, इस हिसाब से। बाकी इसमें काफ़ी डिटेल्स इसमें दी गई हैं कि किस तरीके से इंडिया में जो फ्रीडम, प्रेस की फ्रीडम है उसे कर्व किया जाता है, तो इस हिसाब से आप इसको देख सकते हैं। सो, इसके साथ ही हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सो, ये आपका ज्योग्राफी बेस्ड क्वेश्चन है ब्लैक सी से रिलेटेड, क्योंकि आपका आ, ये एरिया वाटर बॉडी वाले एरिया भी काफ़ी न्यूज़ में होते हैं। तो आपको बताना है कि ब्लैक सी के साथ कौन सी ऐसी कंट्री है जो बॉर्डर शेयर नहीं करती है। तो आपके ऑप्शन हैं Serbia, Ukraine, Georgia, Romania. I hope आप लोगों ने ज्योग्राफी अच्छे से कवर करी होगी, तो आप लोगों के लिए क्वेश्चन थोड़ा ईजी हो जाता है। तो देखते हैं कौन सी कंट्री है जो ब्लैक सी के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करती है। सो, इसका आंसर है आपका ए सर्बिया, क्योंकि जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका ये आपका ब्लैक सी है, ओके, ये आपका हो गया रोमानिया, ये हो गया आपका सर्बिया, जो कहीं दूर दूर से आपका बॉर्डर शेयर नहीं करता है। फिर आपका ये होता है आपका यूक्रेन आता है, यहाँ पे आपका आता है रशिया, और ये होता है आपका जॉर्जिया, जो कि हमें पूरा दिख रहा है कि आराम से बॉर्डर शेयर कर रहे हैं। तो इस वजह से हमारा आंसर हो जाता है सर्बिया। कुछ ऐसी ये बॉडीज़ हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, for example sea of Azov यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है, एक एजियन सी यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है, मेडिटेरियन सी बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत देखे गए हैं। सी ऑफ मरमरा यह बीच में आपको दिख रहा होगा, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसको आप ज्योग्राफी बेस उसमें अपने साथ साथ कवर करते रहें ताकि आपका एक एक अच्छे से नोट्स प्रिपेयर होते रहें और फाइनल एग्जाम के दिन आपको बर्डन ना हो जाए। तो इसके साथ ही हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। So which among of the following is slash are correct regarding U N F C C. आपको इसके बारे में करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। तो आपका पहला ऑप्शन है, आपका पहला स्टेटमेंट है it was adopted in 1992। दूसरा स्टेटमेंट है India has been its signatory and also ratified it. आपको बताना है कि इसमें करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। बहुत डायरेक्ट स्टेटमेंट है, अगर आपको पता है तो बहुत ईजी हो जाता है आपके लिए अटेम्प्ट करना। तो I hope आप लोगों को पता होगा, आपके ऑप्शंस हैं A only, B only, both या नन। तो देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है आपका बोथ। ये आपका 1992 में अडॉप्ट हुआ था। दूसरा इंडिया इसका सिग्नेटरी प्लस इस इंडिया ने इसको रेटिफाई भी करा है। सो, जैसे कि हम देखते हैं इसमें आपका अगर हम हल्का सा इसका इंट्रो देखें तो इसको आपको 1992 में अडॉप्ट किया गया था। फोर्स में ये 1994 में आया था। ये ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। इसका हेडक्वार्टर आपका बॉन जर्मनी में है। ओके, इसके बाद इसमें आपका जैसे कि हम जानते हैं इसका सेक्टर क्या है, क्लाइमेट चेंज है। इंडिया इसका सिग्नेटरी है, यस इंडिया इसका सिग्नेटरी भी है और इंडिया ने इसको 1993 में रेटिफाई भी कर दिया था। यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि यूएनएफसीसी लीगली बाइंडिंग नहीं है और बेसिकली ये किस में काम करती है, जो ग्रीन हाउस गैसेस होते हैं उनके एमिशन से रिलेटेड ये यहाँ पे बात करती है, लिमिट करने की बात करती है इंडिविजुअल कंट्रीज़ को, कंट्रीज़ के बारे में। तो इससे रिलेटेड ये हो जाता है। तो इसके साथ ही हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले अगर वही जो इसमें मैंने पीछे बताया उसको ही इन्होंने एक लाइन में लिख के बता रखा है, तो आप इसे देख सकते हैं, नोट मेकिंग में ईजी हो जाएगा। सो इसके साथ ही हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। So dash has announced hashtag F O S S A four G O V innovation challenge to accelerate the adoption of free and open source software FOSS in government. आपको बताना है कि ये बेसिकली ये चैलेंज जो है कि कौन सी मिनिस्ट्री ने अनाउंस किया है। आपके ऑप्शंस है ministry of finance, ministry of earth sciences, ministry of aviation या फिर none of the above. Video को पॉज करिए, अपना कमेंट सेक्शन में आंसर टाइप करिए। अगर आप डेली करंट अफेयर फॉलो कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपको पता होगा क्योंकि ये बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो इसके साथ ही हम आंसर देखते हैं जो कि आपका D none of the above, क्योंकि इसका आंसर है आपका ministry of electronics and information technology. उन्होंने ये जो चैलेंज है ये अनाउंस किया है। बेसिकली ये इंडियन स्टार्टअप्स के लिए ये रखा गया है और गवर्नमेंट बेस्ड एप्लीकेशंस को इसमें you know वो करने के लिए रखा गया है इसमें। तो बाकी इसमें डिटेल मेन इसमें प्री के बेस पे ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये आपका ministry of electronic and information and information technology ने इसे लॉन्च किया है। उसके साथ ही हम अपने नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। So which among of the following is slash are correct. आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। E Santa is an electronic market place providing a platform to connect aqua farmers and the buyers, पहला स्टेटमेंट। दूसरा statement launched by the union commerce ministry. आपको बताना है कि इसको किसने लॉन्च किया है और ये है क्या बेसिकली। तो A only, B only, both या नन। आपको वीडियो को पॉज करिए, अपना आंसर टाइप करिए और अगर आपको आपने हल्का भी इसमें पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि इसका आंसर क्या है। तो इसका आंसर है आपका बोथ, क्योंकि जैसा कि इसमें है ये बेसिकली आपका एक्वा फार्मर्स के लिए रखा गया है। और जो दूसरा इसका स्टेटमेंट था कि इसको मिनिस्ट्री कॉमर्स मिनिस्ट्री इसको लॉन्च करती है। बाकी इसमें इसके डिटेल्स बता रखे हैं जो आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से थोड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आंसर राइटिंग में, तो उसको आप देख सकते हैं। इसके साथ ही हम अपने आज के लास्ट, आज के सेशन के लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Poshan Gyan is a national digital repository on health and nutrition, पहला स्टेटमेंट। दूसरा statement, launched by the ministry of health and family welfare. आपको यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करने हैं। आपके ऑप्शंस हैं A only, B only, both या नन। तो देखते हैं इसका आंसर क्या है, आ, आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। तो इसका आंसर है आपका ए ओनली, क्योंकि जो दूसरा स्टेटमेंट है कि ministry of health and family welfare ने लॉन्च किया था वो बिल्कुल गलत है। इसको नीति आयोग ने लॉन्च किया है और किसके साथ किया है, Bill and Melinda Gates foundation के साथ लॉन्च किया है और बाकी इसमें एक दो और इसमें पार्टीज हैं। तो बेसिकली ये नेशनल डिजिटल रिपोजिटरी है जो हेल्थ एंड न्यूट्रिशन से रिलेटेड काम करेगी इसमें, ओके। और इसमें चौ-, चौदह इसमें थीमेटिक एरियाज बताए गए हैं और बाकी इसमें काफ़ी चीज़ें इसमें डिस्क्राइब करी गई हैं। तो आई होप आप लोगों का इसमें आंसर सही हुआ हो। तो अम, जैसा कि current affairs की सीरीज़ में हमारा बेसिक मोटिव ही यही है कि आपके जो डेली जो आपके जो current affairs हैं 2021 के स्पेसिफिकली वो आपके अच्छे से कवर हो जाएं MCQ के थ्रू, ताकि आपको ये भी एक आइडिया लग जाए कि एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन होते हैं वो किस पर्सपेक्टिव से आते हैं। सो आई होप आप लोगों ने अच्छे से इसे अटेम्प्ट किया होगा, आप लोगों ने uh, सारे क्वेश्चंस को अच्छे से किया होगा। So thank you guys, thank you for listening, thank you all, see you later.